अब flow chart को हम बनाते किस तरह हैं, हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं। A flow chart to input two numbers, calculate the sum and print the result. यानी आप दो नंबर्स को इनपुट लें और फिर उनका सम भी आप कैलकुलेट करें और उन नंबर्स को प्रिंट भी करवाएं, यानी जो उनका रिज़ल्ट आएगा उसको प्रिंट करवाएं। यानी इस तरीके की सिचुएशन का आप क्या बनाएं, flow chart बनाएं। तो आपको पता है कि जब भी आपने प्रोग्राम स्टार्ट करना है तो वैसे सबसे पहले स्टार्ट लिखना है और स्टार्ट को किस सिंबल के अंदर लिखना है आपने, ओवल शेप के अंदर। और फिर नेक्स्ट क्या है, जब आपने इनपुट लेनी है तो इनपुट के लिए आपने ये कुछ रेक्टेंग पैरेललोग्राम वाला सिंबल बनाना है और उसके अंदर लिखना है कि आप कौन से नंबर ले रहे हैं, या आपकी अपनी चॉइस है, आप कोई भी दो नंबर ले रहे हैं उनका नाम रख लें। यहाँ पे मैंने दो नंबर्स का नाम इनपुट ए और बी रख ली, यानी ये जो दो नंबर्स आप खुद से दे रहे हैं। आगे आपने सम करवाना है तो आप कोई भी सम के लिए यूज़ कर लें, बेशक यहाँ पे आप सम लिख लें या सम की जगह आप सी लिख रहे हैं। C is equal to A plus B, यानी ए प्लस बी का जो सम होगा वो सी के अंदर उसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी। और उसके लिए आपने ये सिंबल जो है, क्योंकि यहाँ पे प्रोग्राम प्रोसेस कर रहा है इसलिए यहाँ पे आपने सिंबल क्या यूज़ करना है, रेक्टेंगल का। आगे क्या हुआ है, जब ये सम हो जाएगा, क्योंकि अब आपने इस सम को क्या करवाना है, प्रिंट भी करवाना है, तो प्रिंट के लिए फिर आपको पैरेललोग्राम वाला सिंबल यूज़ करना पड़ेगा और उसके अंदर लिखना होगा प्रिंट सी, क्योंकि आपका जो सम का आंसर है वो सी में स्टोर हो रहा है। और लास्ट पे आपने प्रोग्राम को एंड मस्ट करना है। जब आप एंड करेंगे फिर उसको ओवल शेप के अंदर आपने क्या करना है, लिखना है और एंड कर देना है। तो ये था हमारा छोटा सारा प्रोग्राम या एल्गोरिथम जिसको आपने flow chart में लिखना सीखा है।